कि मेरा सजेशन रहेगा एच सीवी में ठीक है ज्यादा बेटर दिया हुआ है में मदब ऐसा है कि आप समझ जाओगे ओके जब भी आप किसी भी ऑब्जेक्ट को देखते हो तो आपके जो सबसे इंपोर्टेंट डिवाइस है ठीक है वो क्या है आपकी आइस जो की परसीव करता है कि आपने जो देख रहे हो वो है क्या ठीक है तो लेट से ए तो लेट से फर्स्ट यह गूस्त बोड में है तो आइस क्या है इच्ट जोश्य एच्ट आप्टीकल इंस्ट्रुमेंटWow इस में क्या होता है जरौंjसा Fr लेंस होता है और एक ऐसा है और ये ऐसा जोटे लो प्रेंट अपना नाम लिख देख अ कि अ अपना नाम लिखो, जेते लोग प्रेजन्ट अपना नाम लिखो, सभी लोग, जेते भी लोग प्रेजन्ट है, अपने अपनी हाधरे देदो है, क्या हम हाजे रहें, ठीक है, तो यह है, आई का स्ट्रक्चर, देखो, इसको आपको ड्रॉ भी कर ले ना है, यह है, यह है आई, इस अन अप्टिकल इंस्ट्रॉमेंट, जो की पीछे जो है आपके, यह आपने पहले कर रखा है, यहां रेटीना है, इस रेटीना में आपके रॉड्स और कॉन्स होते हैं, यह आपको पता है, इसमें क्याता है, रॉड्स और कॉन्स, आपको अन्देरी में भी चीजे परसीव होती हैं, ठीक है, कलरफुल होता है, यहां रेटीना में दुनोर सारे नौव्स हैं, ठीक है, आप्टिकल नौव्स हैं, तो जो की एक सेंस करते हैं, और यहां पे, यहां पे यह वाला हिस्स कलर करता हूं, यहां पे कुछ टाइप का यह यह ऐसा, यह जो पार्ट है, इस इस आईरिस, ठीक है, क्या है, आईरिस, यह जो है आपका लेंस है, ठीक है, और यह जो खाली स्पेस है, खाली स्पेस, इसको बोलते हैं, प्यूपिल, और यह जो फ्रंट वाला पार्ट है, इस इसको बोलते हैं detection एक और इसको अंदर लीकवेड बरा रहता है रिक है उस लिकवेड Filips reuse हो गुटकर होfilm इस ऐस ऊपना लेंस लगा होता है यह आपने नाइन टेंग में करने के इसा श्रक्टर यह जो है मसल यह आइस है ठीक है अब इसका यह जो प्यूपिल है प्यूपिल में लाइट का एंट्री और यह सब एक्दम पेज रॉष्णी आएगी तो अपनी आखें बंस ही हो जाती है ठीक है और अगर चीज को बहुत से देखना है तो एक्दम आख फाड के देखते हैं और देखें एक्दम पढ़िया ठीक है तो यह आप जिमा सकते हो इसको ठीक है पीछे रेटी ना है आपने बहुत कुछ क्या भी होगा टेंट में कि इसको चाप लो इसको चाप लो कि अच्वेस कि आफ शरी नहीं कि अच्वाय जब्सक्राइब कर दो, कि कि अ दो झाल झाल जाल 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 कर दो हुआ हुआ इस पूच्छा आपको पूच्छा जाय आपको दिया हुआ आपकी तो बोड में यह पूच्छ सकता है बोड में यह चीज पूच्छी जा सकती है यहाँ रेटिना यहाँ पे अप्टिकल नर्व्स होते हैं यहाँ पे पीछे की तरफ अप्टिकल नर्व्स जाते हैं ठीक है यह आपकी स्टेट बोर्ड वाली बुक मैंने नहीं देखी है आप प्लीज इसको अच्छे से डाइग्राम वाइग्राम बनाना सीखे ठीक है ठीक है ओके क्लियर है बाग अचा इसके अंदर दो टाइप के डिफेक्स बताय हुए हैं यह यह जो अपना पूरा स्पियर है यह कुछ सम्धिंग अराउंड रहती है ठीक है जो भी डाटा जी है अब वो तो जो मेडिकल वाले हैं जो निकालके करते हैं उनी को पता होगा ठीक है जब भी आप किसी चीज को देखते हो ना बिटा जब भी कोई भी आप अगर आप अब्जेक्ट व्यूविंग होती है तो आपकी आपकी आइस जो है यह जो आखे हैं यह आखें बेस्ट उसको minimum एक distance जो है एक तो डी होता है डी डी is called as distance डी is called as यह जो distance है यह minimum clear distance की यह वो distance है जिसमें आपको easily चीजें दिख जाती है this is called as least distance or clear vision आपको सुनो जहां से इमाजिन करो पहले मेरी बात जहां से सुनो आपको अगर आप खिर्की के बाहर देखो ठीक है आपको घर पे लगे भी दिवार पे तस्वीरें जो भी आपका क्लॉक है पंखा है सब दिखेगा आप मैदान में जाओ टेरीस पर जाओ आपको दूर दूर की विल्लिंगे भी दिखाई देंगी आकाश भी दिखाई दे रहा है और आपको सूरज तारे सब दिखाई जेंगे क्यों क्योंकि जब भी ऑब्जेक्ट थोड़ा ऊपर थोड़ी अवे प्रॉम यू बनता है बहुत दूर ऑब्जेक्ट है तो आपके इंफिनिटी डिस्टेंस से जो बनता है वह आपके फोकल लेंग पर बनता है तो जो भी यह लेंग्स है इसका काम है कि जो भी जो से भी तो व क्या करता है इस अंतर्व करता है इंपल बीुम रहत्त अंपकर दिखाए इना में तो aimed अगर इयां पर पर दिखाई देती है this is this minimum distance D अगर इसके अंदर लेके आए इसके अंदर लेके आए तो clearly दिखाई नहीं देता है अच्छा for example आपने जो अपने senior citizen होते हैं जिनके age हो जाती है तो वो है ना धन से पढ़ नहीं पाते paper को या letters को तो क्या करते हैं एकदम आप अपने आपके हाथ में बुक है तो उसको एकदम दूर रखेंगे पढ़ने के लिए क्योंकि उनका ये जो D है ये काफी बढ़ चुका रहता है नॉर्मल के इसेज में पच्छी सेंटीमीटर होता है नॉर्मल के इसेज में नॉर्मल यूमन बींग में जुट है कि ये मिनिमंज दिस्टेंस है आप आराम से देख सकती है एक फुट का सम्तिंंग अरूंध दोू फुट के आरउंट होगी है ने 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 फुट न है जो भी है एक ब पुट दो फुट के अरूंड होगी है इसको लिख लो ये अगर इन्फिनिटी पर इन्फिनिटी पर अबजेक्ट है तो इन्फिनिटी पर अबजेक्ट है तो कुपल लेंज पर बनेगा कुपल लेंज पर कुपल लेंज पर इमेज बनेगा जब दूर होता है अबजेक्ट तो इसली आराम से इमेज बनता है कोई दिक्कत नहीं आती है बट अगर लीज डिस्टेंस फॉर क्लियर वीजन से अगर पास लाओगे तो इमेज थोड़ा कम क्लियर दिखाए जएगा कि एक सीवी पेज 335 सॉरी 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 चाप्टर नंबर फोटीन पर है यहां तक हुआ क्या यहां तक हुआ यहां तक हुआ दी चाप लिए आपने अच्छा मुझे यह चीज बताइए मैंनिफिकेशन है अभी अपन या अपरेंट साइस की बात करते हैं आप लेट से फॉर एक्जांपल एक्जांपल आपके पास में जैसे यहां सीधी सीधी सी बात बूलें आप में आकाश में मानलो प्लेंज उड़ रहे हैं थीगे प्लेंड रहे हैं तो जो प्लेंड है ना वो आपको बहुत छोटी नजर आती है इफ यू सी अ प्लेंड अब यू तो उसका साइस बहुत छोटा नजर आएगा यहां मैं बूलो आप बहुत उचाई पे हो मदब मानलो आप बहुत बड़ी बिल्लिंग में रहे हो और टेरेस से आप देख रहे हो तो आपको बड़ी बड़ी ट्रेंज जो जा रही हैं वो आपको जितनी दूरी पे अबजेक्ट रखेगा आप रखा हुआ है ना तो उतना ही वो छोटा नजर आएगा अबजेक्ट इस केप अवे फ्रॉम यू आइस से दूर ले जाओगे वो आपको छोटा नजर आएगा जैसे मानलो यह चांदी है सन और मून है यह होते तो आपको कितने पहुत छोटे दिखाए दे रहे हैं क्योंकि इनका जो एंगल सब्टेंज कर रहे हैं अपनी आखों पे वो काफी कम है मैं आपको एक एक जाम्पल देता हूं मानली जी अबजेक्ट है हाइट एच का यह लेंस है यह लेंस है मेरा और इस ऑबजेक्ट हाइट इसका मानली जी कुछ बिस्टेंज है एक्सवन तो क्या होगा इससे ऐसे लाइट शारी होगी मानली जी यह अंगल थीटा है और यह वाला अंगल रेटीना पे सेम थीटा सस्पेंड हो रहा है तो यह जो है एरिया प्लाफ रेटीना लाइट विल फॉड फॉड अच्छा यह बात होगा अब यह अंगल कितना सब्टेंड हो रहा है यह आंगल जो सब्टेंड हो रहा है ठीक है अब दूसरा केस क्या है यही सेम सेम प्रॉब्लम में क्या ले रहा हूँ तो सेम मेरा लेंस है, यह आईज है, लेंस है, यह आईज है, and now this object is at this distance, same object है, बट अभी distance हो गया x2, तो बेटा मैं लिखा रहा हूँ नहीं, उतना ही आ रहा, उतना ही एक्जाम में आएगा, तो आब यह आनम माल लेजे, थीटा डाश हो गया, तो अब यह थीटा डाश कितन इस वाले एडिया में आएगा, अच्छा, यह वाला एरिया होंगे रेटिना पे, एरिया और रेटिना जहां पे आपके रॉट्स और कौन्स एक्टिवेट होंगे, कौन सा एरिया जादा है, प्रॉस केस वाला एरिया जादा है, कि सेकेंड केस वाला एरिया जादा है, इसमें सिदा डाइश क्या है, यह घीड by x2. देखो फॉलस वाली केस में आपके आँपों पे क्योंकि अब्जेक्ट पास है यह एंगल ज्यादा सब्टेंड होगा और यह एंगल सब्टेंड वहा को रेटिना पे ज्यादा एरिया एंटिवेट होगा और जैसे दूर करोगे, बहुत दूर आ गया, तो यह एंगल जो ठीटा डाश है, यह कम सब्टेंड हो रहा है, एरिया कम सब्टेंड हो रहा है, मतलब activation कम हो रहा है, तो जो भी आपको apparent size किसी object की perceived होती है, वो उसके actual size के अलावा, आखों से उसका distance कितना है, उस पे भी matter करता तो यह बैड को सकходит है, इसको बोलते है, वीजुल आपगल, यह एंगल तीटा को क्या बोलते है, वीजुल आपगल, यह क्या होता है, वीजुल आपगल, इसको लिखने इसे यह दो आपगल, अब्ब Machadhan बहुत इंपॉर्टन पार बता दिया है मने बहुत इंपॉर्टन पार बता दिया है अपको विज्वा अंगल इस हाइट अपजेक्ट अपन दिस्टंस बता अपकोष्टन अपकोष्टन खिवास अपकोष बादिब। आ बाकर है गस्टन अपकोष्टन अपकोषटं इस अबजेक्ट है जितना दूर होगा अबजेक्ट उसका साइज जो है आँखों पे दिखता वो काम होता जाता है वो काम होता जाता है तीन डिवाइजिस पढ़ने, सिंपल माइक्रोस्कोप, कंपाउंड और टेलिस्कोप, खतम फिर कि यहां तक चापली है ना और देखो मैं जितने भी पॉइंट पढ़ा दूं आपको तो HCV की डीडिंग और अपने NCRT की जो है रीडिंग करनी ही पड़ेगी, बोड की बुक की रीडिंग करनी ही पड़ेगी, क्योंकि बोड में आपको यह सब बनाने पूछेगा हो का और यह सबस्ते पूछेग का टार ना जाट चापल राया इस टू बोड़ी दोड़ेगी, तो बोस्ता है ना आटो यह नाए गए other is 170 cm tall okay are standing are standing 4 meters sorry are standing are standing 5 meters 5 meters and 4 meters away from and I okay which boy appears taller कौन सा बच्चा ज्यादा बड़ा नजर आएगा एक बन्दा है जो 188 cm का है वो 5 meter दूर है और एक 170 cm का है वो 4 meter दूर है इन में से इसको नाम दे दो boy A ये है boy B कौन सा boy ज्यादा बड़ा नसर आएगा तॉलर नसर आएगा है ना बड़ा मतब तॉलर आएगल निकालो अजर आएगल तॉलर नसर आएगल नाम दे डियादा है ये ये पी ये ये फी है 188 cm दिसंस है 5 meter विखन में हाइग है 170 cm दिस्टेंस है चार मीटर, तो थीटा माइगनिफिकेशन है, 188 by 5, थीटा 1, थीटा 2, 170 by 4, आंसर निकाल लो, तो इसका जो भी वैल्यू आ रही है, तो इसकी जो भी वैल्यू, कितनी वैल्यू आ रही है, जरब बताओ जरब, ये संतीमेटर, ये मीटर, ये संतीमेटर, ये मीटर, ये संतीमेटर, ये मीटर, थीटिवाली केस्स में, 37.5, उसले में, तो आ रहा, 21.89 फॉट्टिया, ठीक, वेरी गूट, पॉट्टी जुट्ट हो गए युणेट सेवां और सेंटीमी निचे मेटर बड़ा नीचे मेटर तो यह एंगल कंपर करने तो यह विजह वह बले यह कम नेजिए वीज आईप यह आंखों का खेल आपको समझ में आया है, छोटी चीज है और फिर उसको बड़ा परसीव करता है, तो लुद्दा क्या है, अगर मैं किसी तरह की से वीज्वल आंगल को चेंज कर दूँ, अगर मैं किसी तरह के से वीज्वल आंगल को चेंज कर दूँ, तो काम बन जाएगा, तो अपन छोटी चीज है, उसको भी बड़ा देख सकते है, जाजिक समझो सारा खेल किसका है वीजुल आंगल का है वीजुल आंगल है वीजुल आंगल सारा खेल आएक में वीजुल आंगल का है अगर मैं किसी चीज को छोटी चीज है उसको जितना पास कर दूगा उसका वीजुल आंगल बढ़ा दूगा तो मुझे बड़ी चीज नज कर सकता हूं तो में काम है आपको वीजुल आंगल बढ़ाना है वीजुल आंगल इसी पर बेश आपके तीन इंस्रुमेंट्स हैं सिंपल मैक्रोस्कोप या मैगनिफाइंग्लास यूज किया गया वो डेटेक्टिव लोग यूज करते है देखा है क्या मैगनिफाइंग ग्लास तो वो वो एक simple microscope है उसी की functioning देखना है यूज तो गया ना सभी ने यूज करके अपने आपको डेटेक्टिव समस्के सभी लोग अच्छा पेपर भी जलाके देखा है वाँ वाँ यह ना अस्वे science वाल तो देखे simple microscope क्या है simple microscope अच्छा तो नॉर्मली हम लोग किसी भी आपजेक्ट को देख सकते हैं अगर object is kept at u is equals to capital D to u is equals to infinity इस बात से सब लोग सहमत है अगर object यह वो distance है जहां object clearly दिखाई दे सकता है इसके पास करोगे तो object दिखाई नहीं देगा अरे आप लोग ने कभी ऐसे डाला कि घर पे सुई या तागा हो तो ऐसे एकदम मीच के एकदम तागा डालते रहे उसके अंदर धागा जिसको बोलते हैं सुई धागा यह सब तो उसमें भी क्या होता है अपने बड़े उमर वाले लोग तो करी नही पिर भी नहीं जाएगा फिर वो कुछ होता है लग पाई चांस भी होता है ठीक है या लगाया है बुझ गया है मेरी आखे तेज है तो अब यह देखो तो अब्जेक्ट कहां से कहां रह सकता है एक नॉर्मल यूमन बीम की आईस के लिए दी से लेकिए इंगे तक रह सकता ह जैसे सूरत चांड बहुत दूरी पे फिर भी देखाई देखा है तो दी से लेकिए अच्छा तो माक्सिमम अंगल और सॉस्पेंशन किता हो सकता है इस वें यू हैक यू इस इकोस क्तु टी उस पेसमें आंगल जो है माकसिममम होता है ठीक है ज़िए ठीटा नॉट हो गया माझ लिजए हाइट है उसकी और यह डिस्टनस एज दी तो इस वाले केस में अब्जेक्ट की डिस्टनस जो है जब अब्जेक्ट देखे जारा यह यह हाईट का अब्जेक्ट है और यह मान लीजे यहाँ किसी लेंस पर आ जाता है यह थीटा नॉट है ठीके और यह मान लीजे वो दी डिस्टेंस पर राख आगा है ठीके तो इस केस में थीटा नॉट किसमा होगा है यह थीटा नॉट इस एकोल सूए बाइट इसको लिख लीजे यह माक्सिममम अंगल सब्टेंट कर सकता कोई भी ऑब्जेक्ट ऑफाइट एच कोई भी ऑब्जेक्ट यह माक्सिममम अंगल है और बाद में तो क्या वाद में तो करेगा इनपिंटित दूर ले जाएगा इंगल कर द trembledता जाएगा एक समीं यू बढ़ता जाएगा přिता नॉट रागे बहुत जयादा दूर चाला गया तो क्या हो जाएगा है एनफिनिटी थीटा इनउड जीडो लोंता दिखाई What is H? H is Height of Object. H है confusing लग रहा है क्या आपको? वहा हैं लो आपको? वहा है वहा है कर दो कहो है क्या है क्यां हो आपको है क्या है कैं आपको? okay अब अपना मैग्निपाइंग जो भी ग्लास है वो थीटा को बढ़ाना चाहेगा तो कैसे बढ़ाएगा उसको ज़रा आपने देख लेते हैं इपगे अब चाहेँ एक नदस का में क्या हता है इस असी अगल को धिन्धिसzd में ग्रीज्ट कैल वी इंधिस्ट यूसींगे ट्रीज्ट का इन्धिस्ट में ग्रीजिंग्ट ट्रीज्ट के short focal length just in front of eyes in front of eyes ठीक है, यह अंगल बढ़ा देंगे, कैसे बढ़ा रहे हैं, यह अभी दस्त, मैं बताता हूं, यह statement लिदेंगे, बस मैं आपको formula बता दूँगा, दो formula बताने, फिर चीज़ां असान हो जाएगी, ठीक है, अब अभी देखो, फॉर्स टाइम ऐसा लगेगा, कि आप चीज़ें थोड़ी सी difficult हो रही है, देखे धर है, थीटा नॉट कितना है था, थीटा नॉट हवाई दी था, थीटा नॉट हवाई दी था, एफाई कैन इंक्रीज थीटा नॉट कंपेरिटी तो दे इनिशेल वन, I will see a larger image, a bigger image, तो आप देखो, मैंने क्या किया, मैंने आँखों के सामने एक lens रखा और आँखों के सामने एक lens रखा और ये जो height h का object है, इसको इस lens के close focal lens पे रख दिया, बास समझो, मैंने क्या किया, पहले वाले case में आँखों पे, देखो, जो आप magnifying glass use करते हो, उसको क्या करते हो, एकदम आँखों के सामने लेके देखते हो, एकदम आँख लगा के देखते हो, तो उसको आइस के जैसे, नॉर्मल केस में क्या हो गया, ये theta naught h by d था, मैंने क्या किया, एक lens रखा, this is extra lens, और यहाँ पे मेरी eyes है, यहाँ पे मेरी eyes है, जस पीछे lens के eyes है, अब क्या होगा, इसको मैंने focal length पे रखा, तो और focal length, basically, मैं small focal length लेना चाहता हूँ, small focal length है, it's small, तो अब यह angle माल लीजे, theta 1 है, बात समझे, theta 1 है, और यह इसके plane में, if object is at f1 of lens, the image is at infinity, the image is at infinity, मतला आपको image आराम से दिखाई देगी, image के दिखने में कोई perceived करने में कोई दिक्कत नहीं होगी, बट यह जो theta है, आपने इसको d यहाँ पे है, you have kept a lens, ठीक है, और उस lens का f जो है smaller है d से, और यह आपको भले ही आपके आपकों से d distance पीछे आ रही है, बट इसकी जो image बनेगी, क्योंकि यह focal length पे है, the image would be at infinity, आपको perceive हो रहा होगा, image d distance, f distance पे नहीं है, image infinity से आ रही है, so it will be easily seen, so it is seen easily, seen easily, इस case में जो angle है, visual angle होगा, वो h by f होगा, क्यों, यह तो दिखाई angle तो यह ही subtend हो रहा है, क्योंकि यह perceive हो रहा है कि यह पीछे सा आ रहा है, और infinity सा आ रहा है, तो angle अभी भी यह होगा, तो इस case में magnifying, जो visual angle है, वो h by d हो, h by f हो गया, पहले case में क्या था, normal case में h by d हो सकता था, यह maximum था, अब आपने क्या कर दिया, एक lens use किया, जिसका focal lens, जिसका focal lens d सी छोटा है, अब आपको magnification नजर आएगा, अब आपको यह magnified value है, क्यों, this f is less than d, आपने इस object को उसके f पे रखा, ठीक है, अपने उसके f पे, focal lens पे रखा, आप जो magnification है, एक सेकंड देखना, एक सेकंड देखना, एक angular magnification जो आएगा, angular magnification, कि भई है, कितना ताइम्स, angular magnification बढ़ गया, तो क्या होता है, तो क्या होता है, f, अपने आप, this is h by d, घ्राइं से देखो, तो यह आजाएगा dy, तो एक mirror के वज़ज़ से, एक lens के वज़ज़ से, magnification कितना होता है, h by d, this is the magnification, यानि कि आपका f, जो है, वो d से छोटा होता है, तो आप जितना छोटा focal length लोगे, उतना ही ज़्यादा आपको magnification मिलेगा, माल लीजे, इसके problem देखते हैं, माल लीजे, least distance of region है, अची centimeter, और आपने एक focal length लिया, 5 centimeter का lens, बताओ magnification कितना होगा, कितने times magnification हो जाएगा, देखो, ratio कितना आ रहा, byf, कितना time हो गया, 5 times, मतलब जो object आपको दिखाए दे रहा था, अगर आप एक focal length लिया, इसकी focal length छोटी होती है, और small focal length के होते हो, आप focal length लोगे, तो क्या होगा, आपको जादा इतना times, अच्छा, इसका unit क्या होता है, इसको generally अपन है ना, एक symbol से donate करते है, 5x, देखाए गया, 5x, camera में जो होता है, 5x, 2x, जो magnification होता है, यह उसका symbol होता है, simple, ठीके, यह आप magnification हो गया, तो उसको unit जो है, this is simple, यह unit, magnification का, 5x, मतलब नॉर्मल से 5 गुना जादा है, इस वले, इस वले section में किसी को कुछ doubt है, गया, प्रिवेस स्लाइट दिखाता है, बट यहाँ पे जो, पहले सुनों, आराम से दिखाता, आराम से दिखाता, कौन से समझना है, बस करता है, simple magnifying glass यह यह, नॉर्मल आई होती है, एक second, कहा गया, नॉर्मल आई होती है, तो थीटा होता है, है h by d, यह maximum हो सकता, और थीटा अगर यह object इंफिनिटी पे हो, तो थीटा जीरो हो सकता, तो same object है मेरे पास h5 का, मैंने उसके सामने lens रखा, और eyes मेरी पीछे है, तो इसको क्या किया, मैंने इसके focal length पे रख दिया, तो image और d से छोटा है focal length, इमेज इंफिनिटी से आता हो नजर आएगा, बढ़ यह जो अंगल सब्टेंट करें, इतना ही तो यहाँ पे आइस पी सब्टेंट करेगा, the same angle theta1 that is subtended on the lens will be subtended on the eyes, theta1 is the angle subtended on eyes as well as the lens. इस lens और eyes पे दोनों पे theta1 angle subtended on the lens. यह पेज हो जाए, तो आगे बढ़नने बोल्टा मुझे. यह स्टाइड होगी तो next slide के लिए बोल्टा मुझे. यूनिट क्या होता है? एक्स यूनिट होता है. और जब इमेज इंफिनिटी पे बनती है ना, तो आइस पे ना कोई जोर नहीं पड़ता, कोई श्ट्रेंड नहीं आथा. आइस पे कोई स्ट्रेंड नहीं आता. आइस पे कोई स्ट्रेंड नहीं आता, जब इमेज इंफिनिटी पे बनती है. आराम से रिलाक्स होके आँखे देख सकती हैं. झाल किसा हुआरा शे Sec Bowl किसिता है, तो स्ट्रेंग। कर देंस कोई सन स्ट्रेंड किस्टburg..., किस्ट बनती है. ठीक हो गया तो बोलो कि अब आपको समझ में आ गया है ठीक है जब आइस इंफिनिटी पर होती है तब आराम से देखता है अच्छा मेरी बात सेकेंड केश देखो यह लेंज लगाया था और ऑबजेक को इसके फोकल लेंज पर रख दाता अच्छा मुझे बताओ क्या मैं इस और पास लेकर आ सकता हूं क्या अगर ऑबजेक्ट इस एट एफ है इमेज कि तर होगी इमेज इंफिनिट व होगी रिलाक्स से देखाई रिलाक्स मोड में देखो मोड में इमेज देखो और अच्छा पिशन उब्जेक को और पास ला सकता हूँ और बहुंग क्या मैं इस अब्जेक्ट को और पास ला सकता हूं क्या हाँ ला सकता हूं यह फोकल लेंट है यह फोकल लेंट है मैं इसको अब्जेक्ट को और पास लिखे आया तो क्या होगा एंगल बढ़ेगा इस थीटा टू बट इसका इंपाक क्या पढ़ेगा इसका impact क्या पढ़ेगा पहले जो image थी जब focal length पर रखा तो image perceived हो रही थी infinity से आ रही है image perceived हो हो रही थी कि वो infinity से आ रही है ऐसा perceived हो रहा था अब यह पता है क्या अगर image focal length और pole के बीच में हो तो तो इमेज किदर बनता? इफ अबजेक्ट इस बिट्वीन पोकल लेंड और पोल, इमेज किदर बनता? किजी को नहीं पता चल रहा? कि अधाय किदर बनता? मैं क्या चाहरा हूं.. इनफिलेंट इस रहे थी? मैं चाहरा हूं कि यह जब यहां पर बनेगी? यह इमेज यहां बन जाए यह इमेज कहा बने यहां बन जा है और यह डिस्टेंस वो डी पहले वाले केस में जब डी से काम लेके अपने अब्जेक्ट को फोकल लेंज पर रखा तो इमेज परसी हो रही है इंफिनिटी से आरे रिलाक्स मोड में देख रहा है और यह यह चीज हो गई अब मैं क्या चाह मैं चाह रहा हूँ यह इमेज कहां बने डी पे बने आ इस वाले केस में क्या होना चाहिए लेट से डिस इस इस यू, this is object distance u, तो इस case में theta 2 होना चाहिए, theta 2 होना चाहिए, h by u, h by u होना चाहिए, what should be this value of u, find u, find u, so that, so that image is at d. image is at d, u के value निका लिए है, ताकि image d पर आ जाए, object distance कितना है, u, image distance किदर बने image, v पर बने, तो simple सा formula लगा देंगे, 1 by v, minus 1 by u, is equals to 1 by f, अच्छा, अब यहाँ पर समझना यह है, v कितना है, v इधर है, minus d है, v कितना है, इधर है, पीछे की तरब, minus d है, और, f मता है, u निकालना है, यह पहले यहाँ तक छापो, वह पर समझाता है, पहले एक बार छापनों इधर पर, जितना दिया है, तब छापनों, तमना आए, खमराँधे? झाल झाल यह चाहप लो बेटा चाहप लोज आपको अभी हेल्प दरूंगा थोड़ा था कन्प्यूजिंग लग रहा होगा इसके प्रीविएस लेड में क्या हैं प्रिका नहीं साथ है कि नहीं सर में को लगा वो आपने एक्स्ट्रा का सिखायत अमला वो रब कर देंगे यह देखो आपर समझा देंगे यह वाली स्लाइड है यह चाप लो इकपर यह केस्टू है मैं आपको फॉर्मिले रटा दूंगा उत्तना काम है बस और पुछ नहीं काम है इसमें जो फॉर्मिले हैं रटा दूंगा एक दिया हुआ है कि भी पता है इमेज किदर बनाना है और आपको यू बताना है कि लेंस से उसके कितनी दूरी हो कि यहां तक चाप लिया गया कि चाप लिया तो डन लिख दिए अब यह सेकेंड केस है जब इमेज जो है इमेज जो है मेरी डी पर फॉर्म हो यहां पर पहले केस में इंकिनिटी पर फॉर्म होती थी अब यह डिस्टेंस वीजन है लीस डिस्टेंट वीजन है उस पर क्या होगा तो जड़ा देखिए 1 by V minus 1 by U is 1 by F तो 1 by U is 1 by V minus 1 by F तो किदर बनना चाहिए बनना चाहिए minus D पर फॉर्म होगा लेंट आपका कितना है तो यहां से 1 by U की वैल्यू आजाएगी U की वैल्यू आएगी कितनी minus D plus F upon D F अच्छा मैंने एक और चीज करिए यहां पर यह काम किया अच्छा यह नेगिटिव साइन क्यों आरहा नेगिटिव साइन बतारहा है यह यू की वैल्यू जो जर्न नेगिटिव आएगी मतलब यह इस साइड है इसका सिगनिफिकेंस क्या हुआ यह उकिदर ए पीछे साइड है यह जो नेगटिव साइन आया यह नेगटिव साइन क्यों आया इसका मतलब है यू इस पैक साइड यू एज बिहाइंड दी पोल ठीक है यह बास आपको समझ में आ रही क्या अच्छा अब मेरी बास समझिए इस केस में अंगल सब्टेंडेड कितना था इस केस में अंगल सब्टेंडेड था एच बाई यू अब मुझे मैगनिफिकेशन का रेशो निकालना है मैगनिफिकेशन का रेशो निकालना है मैगनिफिकेशन का रेशो क्या होता है थीटा तू थीटा टू भाई थीटा नॉट थीटा टू कितना है थीटा टू है सर एच बाई यू एच बाई यू थीटा नॉट कितना था है एच बाई सब्सक्राइब कर दोनों का साइन अगर मैं दोनों का साइन प्रॉपर लूँ डिस्टेंस और यू का तो आपको एक पॉजिटिव कॉंटिटी मिलेगी बात समझेए इस बिकॉज नेगिटिव साइन का सिग्निफिकेंस देखिए और अगर मैं डिवाई यू की वैली लूँ डाट वुड बी डी एफ डी प्लस एफ पाई एफ तो दिस इस डी वाई यू अगर इसकी वैल्यू मेरे को पता है डी प्लस एफ बाई एफ तो यह मैगनिफिगेशन कितना हो गया वान प्लस डी भाई एफ एफ टो जब यह मैं सिंपल सा काम हुआ है कुछ भी थदरनाग काम नहीं है एले मैंनिफिकेशन डी वाई एफ ता अब मैंनिफिकेशन कितना आगे बिटा जब मैं उसको फोकल लैंग पे रखता था तो मैंनिफिकेशन डी यह करता था और इमेज इंचिनेटी पे बनती थी आराम से रिलाक्स होके चिल मोड में देख सकते थे बट अगर मैं उसको पास करता हूं लेंज से तो मैंगनिफिकेशन बढ़ जाता है बट इन इस मागनिफिकेशन अगर मैं पास में तो मैं और मैंनिफिकेशन बढ़ा सकता हूं तो सिंपल मैगनिफाइंग जो है ग्लास है उसमें अगर आप ग्लास को तोड़ा और आँखों के पास लोगे ना तो वह बढ़ जाता है उसका मैगनिफिगेशन पढ़ जाता है अगर लेंज के साथ खेले होए हो तो पता होगा जो फॉर्मले हैं समप करते हैं कि अगरा लेंज फॉर्मला यूज होगया इसके वज़े से थोड़ा ताइम लग रहा है बड़ा आप क्योरी रीट करो बहुत आसान लगेगा हो गया तो प्लीज दंगर के लिखतो इस नेगिटेव साइंग इस ज़स्ट फॉर्मले आपको आने चाहिए शिंपल माइक्रोस्कोप यह होता है जो नॉर्मल ऑब्जेक्स की इमेज नॉर्मल ऑब्जेक्स है उनको बड़ा दिखाता है क्यों दिखाता है एक नहीं चीज आपने पड़ी वह होती है वीजूल आंगल वीजूल आंगल होती है हाइट ऑफ ऑब्जेक्स जहां से देख रहे हैं ठीक है जहां से मतब ऑब्जेक्स रखा हुआ है यह होता है अचा आपनने इसकी वैलू निकाल रखिए है कि सिंपल माइक्निफिकेस्टे संदी बाइफ होता है एफ ऑब्जेक्ट आब्जेक्ट इस एड़ फोकल लेंग औब ऑब्जेक्स लेंग इमेज इमेज इस एड़ इंफिनिटी ठीक है अगर फोकल लेंट पर रखूँ तो मुझे magnification यह मिलेगा और अगर मैं उसको pass ले क्या हूं ऐसे pass ले क्या हूं कि image जो है image infinity पर है तो इस वाली case में 1 plus b by f हो जाता है if object is less than f and image is at capital d image जो है वो capital d पर बनी है object less than f है ठीक है इस में magnification जाता है यहां पर क्या होंगी eyes are strain थोड़ी से eyes पे जोड़ पड़ेगी यहां पर क्या है eyes एकदम relaxed eyes are relaxed eyes are relaxed बस यह दो भी याद रख लेते तो रामायन बताने की ज़रूद नहीं है एक d by f होता है और एक one plus d by f यहां पर image infinity पर बनती है यहां पर image जो distant vision होती है कि पच्छी सेंटीवेटर मानते वहां बनती है कि विद्ध बता लिए कि आप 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 कि कि आप कि आप अब दो प्योड़ दो अब दो अब अब दो अब दो अब दो अब झाल झाल तो दान चमक राएगे विटा चिद्धू हाँ सर दो फॉर्मले याद रखने विटा एक मैंगनिफिकेशन और एक मैंगनिफिकेशन वन प्लस दी वाई यह उपर ओला मैंगनिफिकेशन कब आता है जब इमेज को कि जा सुरी अब्जेक को कहा रखते है विटा अब्जेक को कहा रखते है इसकेश में पोकल लेंद पे इसमें अब्जेक को कहा रखते हैं लेज देन एफ और इमेज पता रहती है दी पे बनें इसपे एक कोशन देता हूँ सिंपल माइक्रोस्कोप खतब एक कंबाउंड माइक्रोस्कोप और एक दुस्वा पैलिस्कोप बर्स चप्टर देखो तो क्या है देखो एक बताना भूल गया मैं यह डी वाई एफ है आप ऐसे ढ ही कर सकते हैं तो में फोकल चाह सेंटीमेटर दो सेंटीमेटर एट सेंटीमेटर वे हाफ सेंटीमेटर गांड कोड़ेंट इता चोटा नहीं कर सकते हैं ठीक इसा नहीं होगा जितना इमेज में डिस्टॉर्शन आने लगेगा इमेज ब्लर होगी कुछ उबर खाबनेगा लाइज डिस्पर्स होंगी तो ऐसा नहीं है कि मैं बहुत इंपनेटली स्मॉल कर सकता हूं यह मैक्स तू मैंगनिफिकेशन यह जो है ना चार से पांच एक्स के रेंज में आता है ठीक है जो नॉर्मल अपना लेंस होता है वह चार से पांच बुना बढ़िया दे सकता है और ऐसे नहीं बहुत जादा दे सकता है कि सर मैं सॉप गुना देख मूंगा अंडर्ड एक्स क थरू एसेंपल मैंडो को थू फू ए सिंपल मैंक्रोवर्ड थू ए उड्ड वागनिफआयर अव फोगल इंड अ फोगलेंड किते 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 किती करए ज़ है तुवेल प्वैंट शेंटिमेटर् पालें थार्गलर दे आंग्वलर मांगनिफिकेशन थेक्ए एक्एफ the image infinity second at the near vision at a near point of eyes which is which is 25 tell me simple question how much is the magnification is what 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 is what is what what is very good magnification d y d y f d magnification 2 but magnification 3 3 1 magnification 3 1 magnification 2 2 magnification 3 1 5 0 1 1 2 1 2 1 1 दाल लिजे इस पर पूर सब्सक्ते है यहां पर दिक्कात क्या है बले मैंनिफिकेशन बड़ा है बट क्या हुआ आंकों पर ज्यादा जोर पड़ रहा है क्या अभी इमेड जो फॉर्म हो रही है वह अच्ची सेंटीमिटर पर हो रही है इसमें इमेज इंपिनिटी पे तो यहां रेलाक्स हो के देख सकते हैं यह थोड़ा सा एक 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 का फेक्टर है नेक्स आलिए कंपाउंड माइक्रोस्कोप कंपाउंड माइक्रोस्कोप मैं आपको डाइग्राम समझा देता हूं इसका डाइग्राम समझा देता हूँ, देखे जरा, क्या होता है compound microscope, पहले देहान से डाइग्राम देख लो, यह दो compound, वो पहले वाला क्या था, simple, यह क्या है compound, इसमें दो चीजे हैं, इसमें basically अपन दो लेंस यूज़ कर देते हैं, क्या करते हैं, दो डिफरेंट लेंस यूज़ क यहां पर eyes होती है, यह जो आँखों के पास होता है, इसको बोलते हैं eye piece, क्या बोलता है, eye piece, आँखों के पास है न, तो यह eyes है, इसको बोलते है objective, इसको objective क्या है बोलते है, क्योंकि यहां पर मैं object रखता हूँ, यहां पर object रखता है, objective के पास जो lens है, उसका नाम objective, जो आपके आखें इसके पास पोकुस रहती है अब देखें इसका सेटप समझ यह डाइग्राम समझ दीजए आपको बाखी सारी चीजां समझ में आजाएंगे और सिर्फ रे डाइग्राम समझ लीजए यह क्या है यह एक ऐसा लेंस है एक ऐसा कॉंबिनेशन है जिसमें आप यह एक ऐसा कॉंबिनेशन है जिसमें आप क्या करते हो आप कॉंबिनेशन दो डिफरेंट दो डिफरेंट लेंस का पावर यूज़ करके एक मतब ज्यादा ना इदिजिए लाना चाहते हो नाम यह कंपाउंड क्यूंकि दो यूज़ किया है बढ़ी बहुत सिंपल बनाया है कि यहांसे यह मान लीजिए इसका फोकल लेंट मॉन औट ओके अब अग्या यह जब ऑब्जेक्ट यूफी है हईट है तो इससे क्या होगा यह मिरर जो है यह मिरर यह mirror क्या है यह तोड़ा सा इसके focal length से दूर पे है तो इसका एक image बनाएगा क्या करेगा इसका एक image बनाएगा वो image कितना है आपको दिखा ज़ेगा है वो मान लिजे यह इसका image इधर बनाएगा यह h था यह h यह h है यह h है यह h है ये क्या बना? इमेज बन गया. क्या बना ये? ये बन गया, इमेज बन गया. अब ये वाला लेंज जो है, ये object, real object ये है. इस real object का एक मैंने इमेज बना लिया. अगर मैंने एक इमेज बनाया, अब ये आई पीज पे ये वाला लेंज जो है, इसका एक और इमेज बनाएगा. this is this image this is h double dash ये image 1 ये image 2 ये image 2 बात समझ में आ रहे है क्या दो lens का use के अपन ने दो lens उस करके अगर पहले अगर मैं आखों के सामने से ये lens लगाता तो मुझे ये h का h not जाज दिख जाता बड़ मैंने क्या गया एक और दूसरा lens लेया और इस h dash image 1 का एक बड़ा image गनाया और ये वाली lens जो है ये आपको पे जाती है this angle is something theta naught और मेरे आपको पे ये angle जो आई पीस है जो angle माल लीजे theta dash पहले रे डाइग्राम समझेए रे डाइग्राम समझेए रे डाइग्राम सबको क्लियर है क्या ये आपजेक्ट यू नॉट इमेज भी नॉट और ये फॉर्स इमेज फ्रॉम दिस लेंस इस यू ए इसको छाप लो इसको छाप लो पहले में ये objective एक मैग्निफाइड इमेज प्रोड्यूस करता है और फिर ये आई पीस उस मैग्निफाइड इमेज की और ज्यादा मैग्निफिकेशन करता है इसकी वैल्यू कितनी होगी कित्ती भाई कित्ती इसकी बता सकता है कि ये थीटा डैश कितनी होगा कितना भाई कितना होगा थीटा डैश इस डाइग्राम से देखो ना हाइड कितना है हडाश डिस्टन्स कितना आई पी से यूई ये थीटा डैश ये थीटा डैश वैरी गूट वाई वी का अंसर है घड-ईच भाई-ईच ऐख भाई ये h dash by u e theta dash is h dash by u e ठीक है यह एक टू प्रोसेस है इसको अभी अपन लिख लेते हैं लिख लेते हैं इसको चापलो तो डन कर दो भई ऑजेक्टिव रियल ऑब्जेक्ट के आए यह एक ऑब्जेक्टिव है जो आँकों के पास होता है उसको आईपीस बोलते हैं ऑब्जेक्ट का इमेज बना है को है थेटा दिशामा यूडएर से इमेज वे ज़ीन कि एंऐ है तो चिक जेए इंट क्या है तो आसटल रोमेसे कहा है टाट हुआ यहeler विट श्टेप प्रोसेस इस करेंक कि ये आधि ये पुट स्टेम प्रोसेश। और सी क्या है फिर्स फोस्ट अब्जेक्टिव प्रोडूज अब्जेक्टिव नॉट्टिव प्रोडूज स्ट्टिव Cornet ६ूज्टिव प्रोडूज। and second, and in second step, in second step, IPs, IPs reduces, reduces more magnification, IPs और जदा मैन्निफिकेशन ले के लाटे है, तो अपना जो थीटा डाइस है, वो कितना है, अपने को आया H डाश बाई UE H डाश बाई UE अचा थीटा नॉट कितना है थीटा नॉट की जो वैल्यू है दाट एस H बाई D थीटा नॉट के वरली के घतती है H भाई D फीरा डाश के के गतती है दिखो अगर नॉर्मल केस को खळा नॉर्मल केस नॉर्मल गेज तो उसके अंदर अपने को अगर यह वेट आंको नॉर्माल आंकों से देखने मिलता तो इसका तो H maximum magnification कितना है नॉर्मल आइस बना जिती maximum magnification नॉर्मल आइस एच बाइडी बनाती यह है max max magnification और और निकेड आई तो अपना magnification कितना हो गया theta dash by theta naught theta dash कितना है h dash by ue यह कितना है H by d तो यह कितना है h dash by d by ue this is my magnification this is my magnification this is my magnification is this clear अच्छा, अब मुझे magnification समझना है, तो magnification समझने के लिए, मुझे h- की value चाहिए, by h चाहिए d by ue की value चाहिए, देखो ध्यान से ध्यान से ध्यान से देखो, what is height of image by height of object देखो, first case देखो, height of image upon height of object this is linear magnification अच्छा, क्या मैं इसको लिख सकता हूँ minus v by u और minus v by u minus v by u, ये लिख सकता हूँ ये चीज़ देखो पॉस केस में किया था, आच्छा, जहान से देखो गी तो ये कितना है v by u, v कितना है ये पीछे plus v not, ये minus u not तो this is plus v not, this is minus u not तो ये आगया, v not, u not ठीक है? तो ये चीज़ आ रहे है ये है, this is the magnification ये रहे है, इमेज कहां बना, पहले केस में इमेज v not पीछे बना, तो उसका साइन पॉजिटिव अब्जेक किदार था? आगे की तरफ, तो minus u not, ये है h dash by h की value चाप लो इसको, चाप लो इसको पटावण चापो समझ में आए क्या? अरे, height के ratio उसता न, उसको मैंने distance का ratio बना दिया height के ratio को, मैंने distance का ratio बना दिया और कुछ भी नहीं किये मैंने हाँ, बट ये चीज आपको समझनी पड़ेगी कि इसके अंदर जो है न, magnification थोड़ा negative आता है क्यों, ये erect है, जो final image है, वो अपने को inverter दिखाई दे रही तो यहां तक सबने चाप लिया यहां मैं simply बोलू, magnification is b by u into d by u यह ही है यह magnification आप रट लेंगे यह जो magnification में बतले हैं, यह आप रट लेंगे अब इसपे थोड़ा सा और काम करते हैं पन इसपे थोड़ा सा काम और करते हैं पन देखे, magnification आया b by u, यह first image distance, second यह इसको ऐसे लिखलू, और फिर आया अपने को d by u e यहां पर यह जो d by u e है ना, यह जो आ रहा, this is magnifying power this is magnifying power of ips, जो ips है उसका magnifying power है d by u e, आचा यह जो d by u e हा रहा है, यह d by u e हा रहा है इसका maximum magnifying power कितना हो सक्ता है इसका max देखो इसके magnifying power of IPs जो है एक हो सकता है D by FE और एक हो सकता है 1 plus D by FE देखो यह है क्या basically this IPs is a simple microscope compound microscope में होता क्या है दो सिंपल माइक्रोस्कोप को एड़ किया है तो अगर सेफ में आईपी देता तो देखे डी बाई simple microscope देखे simple microscope में क्या होता है angular magnification h height of image upon क्या होता है height of image upon object distance क्या होता है height of image upon object distance होता है height of image तो वही तो कर रहा हो यहां पर यह जो दिया है यह वाला पार्ट है तो यह magnification कितना हो गया एक बंद देखो यहां पर इसका maximum magnification कितना होता है d by f एज बाई उकर d by f और एक पर 1 प्लस d 1 प्लस d by f तो इसकी जो वैल्यू है यहां से जो वैल्यू आई यह बाई यूई को यह मैं d by f e कर सकता हूं और एक है यह वाला तो magnification compound microscope में एक यह आ जाता d by f e जब u e की distance हो जाए f e पर और एक आए v naught by u naught 1 प्लस d by f आप समझे नहीं आप समझे नहीं यह कहां से आया आप समझे नहीं मैं यह बोल रहा हूं कि जो आपको इमेजेश दिखाई दे रही है यह बाद खाताब compound mirror खाताब compound microscope खाताब जो आप समझे टान एक खाताब in कि थोड़े से गंदे फॉर्मुले है बट क्या करना पड़े तो पड़े गई प्लीज एक बर आपिस प्रीड गरना आप है सीवी खतम भी हो गया गया ठीक है काल भी अपन फिजिक्स करेंगे फिजिक्स में यह तो खतम हो गया मैं सेमिकंडक्टर वो सब कि कम्प्लीट करा जेथा ना बोड की चैप्टर जो भी है तो तीन चीज़े बतारा रहा हूं वह याद रखें कंपाउंड माइक्रोस्कोप मेंस वाले भी पूछते हैं यह सब वेटेस तो रहता ही है थोड़ा बहुत तो रहता ही है तो दीखें compound microscope में magnification की value जो है that is V 0 by U 0 D by FE ठीक है और एक magnification की होती है 1 प्लस आचा जब यह magnification होता है final image ठीक है is at infinity यह क्या है यह इसको बोलते है normal adjustment भी बोलते है normal adjustment or at distance of distant region or at distance of distant region or at distance of distant region झाल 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 यह दो फॉर्मुलेर रट लेंगे अब देखो बुक्स में कुछ अप्रॉक्सिमेशन्स लेके भी आपको करा देते हैं तो आचा सुनिये एक चीज बहुत आखरी पॉइंट देखे सुनो एक आखरी पॉइंट में को यहां से बताओ यह यह जो आना अबजेक्टिव और यह आईपी इन दोनों के बीच में जो रहता ना डिस्टेंस डाट इस कॉल्ड एज लेंट ऑफ दी ट्यूब यह लेंट ऑफ दे ट्यूब है यह क्या है लेंट ऑफ दे ट्यूब तो आईपी और अबजेक्टिव के बीच में जो दोरी होती है उसी के इन दोनों को एक ट्यूब में रखा जाता है ठीक है देखते है माहित्रिश को जाए से थोड़ा गुमा गुमा के दिखते हो लोग ट्यूब में रखा जाता है इसकी जो लेंट हो गिए वह कितनी होगी देखे जरह है यह वी-चक्टाव और यू-ऍजो फोकल लेंटंपर थो यह देखोँ अपन पोकल लेंड पर रखाऊ तो इसके मैक्सिमम वैल्यू F ए प हो सकती है और इसके वैल्यू वी नॉट है तो जरा देखे जरा लेंट ओफ ट्यू या लेंट ओफ लेंट ओफ अफ अपन कॉमपाउद माइक्रोसकोब ट्यू लेंट ओफ ट्यू शुट्द यह होगी वी नॉट प्लस यूई अच्छा वी नॉट है यूई की मैक्सिमम वैल्यू को कल लें तो यह हो सकती है यूई की मैक्स वैल्यू मैक्स वैल्यू इस एफी क्योंकि अपन मैक्स वैक्स एफी पर रखना चाहेंगे एफी पर लखेंगे तो इमेज इंफिनिटी पर बनती तो लेंथ आफ ट्यूब इस इसको भी आप स्टार मार्क कर ले इसको भी सिंप्लिफाई कर ले मार्क कर ले आपको गेलिलेयन टेलिस्कोप यह सबने एक सिंपल टेलिस्कोप पढ़ना है अच्छा एक कोशन कर लो इसको कर लिया तो सिंप एक कोशन कर लो एक कोशन कर लो इसका शिंपल कोशन है करिए अ कंपाउंड माइक्रोस्कोप a compound microscope has objective of focal length 1 cm and eyepiece eyepiece of focal length 2.5 cm an object an object has to be placed has to be placed at a distance of at a distance of 1.2 cm away from objective away from objective away from objective for normal adjustment for normal adjustment dikhata perlejko chap lo fine fine angular magnification fine angular magnification fine angular magnification यह देख्लो यह लास्ट वाला स्लाइड देख्लो नॉर्प कर दो कर दो कर देख्लेंट स्पात्थ परउअट क्या दो ये उपर वाला ही रिगार दो ऑर नॉर्मल आज़स्मेंट उपर वाला वात बीना आईस के स्ट्रेइन के नीचे वाला अट डिस्टेंस वीजन पे कैपिटल डी पे बनता है चलो देखो इसका एंग्लर माइज़िफिकेशन बताओ नॉर्मल एज़ेस्मेंट मतलब उपर वाला सुरी इंफिनिटी वे जब इमेज बनती है उसके लिए तो माइग्निफिकेशन का फ्लॉर्मला है वी बाई यू डी बाई एफी बी बाई एफी बी की वैल्यू 25 सेंटीमेटर दी हुई है आपको इमेंज की डिस्टेंस निकालनी है करें झाल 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 यह थे दिए है फोकल लेंध आई पीश कितना है इतना दिया हुआ है तो वीद अब्जेक्ट डिस्टेंस कितना है 1.2 सेंटिमेटर डी कितना है पत्चीस सेंटिमेटर यह कितना है आई पीश कितना है 2.5 सेंटिमेटर डी कितना है यह कितना है 20 हो गया ना वी कैसे निकलेगा देखो यू दिया है 1.2 सेंटिमेटर है माइनस में गर्गेंड़ को पता है 2.6 सेंटिमेटर यह वन सेंटिमेटर यह हैं वन सेंटिमेटर में वी नॉट निकलना है यह कितना वी 1 by v minus 1 by u is 1 by f तो यहां से 1 by v not कितना आएगा 6 cm ठीक है? हाँ, वो भी लगा सकते very good, f upon f plus u यह भी लगा सकते, शापाश तो यहां से जो value आदी है 6 6 ही आदी है 6 ही आती है 1.2 into 20 यह आएगा 56 यह जब normal adjustment हो तब यह आएगा उसको अच्छे से कर लो नॉर्मल adjustment हो तो यह आएगा अगर नॉर्मल adjustment मतलब infinity पे है इमेज कहाँ पे infinity पे है उसको correction करना था आपको समझ में आ रहे है कि जनता यह तोड़ासा टाफ है यह तोड़ासा टाफ है क्योंकि इतने ज़रे शोड़ासा टाफ है यह दस है ना यह दस यह दस है दस बीज़ती से गज़िने है इस पीज़ आपको डायग्राम में सुल करना है बस पर बिलीड सुनो मेरी बात सुनो आपको डायग्राम में सुल पूछेगा नहीं आपको से यह दो फॉर्मले चाहिए चार फॉर्मले हो गए सिंपल माइक्रोस्कोप को देखो मैंने समराइज करा दिया यहां पे यह वाला पेज अपने शॉर्ट नोट्स में लिख लेना से फॉर सिफ यह पेज दी पटा है एफ पटा है मैग्निफिकेशन यह इंफिनिटी पे इमेज यह नॉर्मल एजस्मेंट यह इंफिनिटी पे जो तो देखने के लिए तो उसको अपने को चेह रहेगा एक्ष्रा कुछ बीसे कि रहेगा वो पन निक्स क्लास में देखेंगे अब आपका टास्क या है अपनी जो सब्सक्राइब को अपना क्या था क्या आप लोगों ने अगर उसको खोल के देखा है जो अपना आया है नोटिफिकेशन उसमें से कुछ कुछ पैसिफिक डाउट है क्या आपने पड़ा कुछ क्लियर ना हो अभी तड़ कि किसी को कोई डाउट है कि अपना दाना कि शाम में कुछ किसी को पूछ पूछना है लेक्चर का तम जो खौम आई है उसमें कुछ डाउट है कि किसी को